Hello learners, welcome to my YouTube channel Ruchika Education Hub. Student, हम hp tet का आज जून 2019 का जो पेपर है, जून 2019 का ये पेपर है जो कि JBT का है, ठीक है। उसमें से CHILD PSYCHOLOGY के हम कुछ क्वेश्चंस को आज जो है हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, the average IQ of a person, ठीक है, कि एक पर्सन की एवरेज आईक्यू कितनी होती है, ठीक है। 90 टू 110 होती है, ठीक है, 130 टू 150 होती है, 70 टू 90 होती है, 50 टू 70 होती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है हमारा option A, the average IQ of a person is 90 to 110, ठीक है। जो 90 से नीचे आते हैं, बिलो आते हैं, ठीक है, हम उनको हम बिलो एवरेज कहते हैं, ठीक है। और जो 110 से ऊपर आते हैं तो उसके हम एबव एवरेज या फिर गिफ्टेड कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who propounded the cognitive development theory, ठीक है, कि जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट थ्योरी है या जिसको हम संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत कहते हैं, उसको किसने दिया है? जीन पियाजे ने दिया है, पावलोव ने दिया है, स्किनर ने दिया है, या इनमें से किसी ने भी नहीं दिया है, ठीक है। तो जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी है हमारी वो दी है जीन पियाजे ने, ठीक है। तो the right answer is option A. Okay, third question है हमारा, the creative people tend to think in the dash manner, ठीक है। तो कहते हैं जो क्रिएटिव पीपल्स होते हैं वो कैसे सोचते हैं, ठीक है, उनकी थिंकिंग कैसे होती है। तो जो क्रिएटिव पीपल होते हैं उनकी थिंकिंग कैसे होती है, कहते कन्वर्जेंट होती है, डाइवर्जेंट होती है, नेगेटिव होती है या पॉजिटिव होती है, ठीक है। तो जो हमने ये मेरे ख्याल से पहले डिस्कस किया क्वेश्चन कि जो क्रिएटिव पीपल होते हैं उनकी थिंकिंग होती है हमारी डाइवर्जेंट थिंकिंग, ठीक है। So the right option is option B, divergent thinking. Question number 4 है, the first important step in conducting an experiment. देखो बेटा, एक्सपेरिमेंट मेथड जो है मैंने यहाँ पे यूट्यूब पे ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, अगर किसी ने नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, तो प्लीज एक्सपेरिमेंट मेथड को पूरा आप डिटेल में देख लें। इन्होंने हमसे पूछा है the first important step in conducting the experiment. पहले ऑप्शंस देख लेते हैं फिर बात करते हैं। फर्स्ट is collecting data, कि डाटा को कलेक्ट करना, setting up instruments, एनालिसिस ऑफ डाटा या फॉर्मिंग अ हाइपोथेसिस। ठीक है, इन चारों में से सबसे पहले क्या आएगा? ठीक है, क्योंकि हमें पता है सबसे पहले हम क्या करेंगे एक्सपेरिमेंट करने के लिए, सबसे पहले हमें क्या चाहिए, कोई प्रॉब्लम चाहिए होती है। अगर आप सिंपल सी बात करें एक्सपेरिमेंट का सबसे पहला स्टेप क्या है, तो वो है कि किसी प्रॉब्लम को ढूंढना, कि जिस पे एक्सपेरिमेंट किया जाएगा वो प्रॉब्लम तो पता होनी चाहिए ना हमें, बट यहाँ पे तो वो ऑप्शन में है नहीं। तो हमें क्या देखना है कि इन चारों में से जो है सबसे पहले हम कौन सा काम करेंगे। तो डाटा तो कलेक्ट नहीं कर जाएंगे सबसे पहले, या इंस्ट्रूमेंट सबसे हम पहले बना, हम क्या बनाते हैं, हाइपोथेसिस बनाएंगे। ठीक है, कि क्या हाइपोथेसिस हमने पहले पढ़ा है कि क्या होती है, वो टेंटेटिव सोल्यूशन होता है किसी भी प्रॉब्लम का। ठीक है, so right answer is option D, forming a hypothesis. ठीक है, तो वहां देख लेना है कि ऑप्शंस क्या है, उसके अकॉर्डिंग जो है आपको टिक लगाना है, right. Next question is the first psychological laboratory was formally established in, कि जो कहते हैं फर्स्ट psychology लैब, लैब थी वो सबसे पहले किसने एस्टैब्लिश करी, कहाँ पे एस्टैब्लिश हुई थी? ठीक है, ऑप्शन हमारे पास बॉस्टन में, लंदन में, लिप्सिंग में या फिलीपींस में। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन है हमारा ऑप्शन नंबर सी, लिप्सिंग में जो है वो फर्स्ट psychology की लैब जो है वो ओपन हुई थी। ठीक है, और किसने किया था इसको, विलियम वुंट ने, विलियम वुंट ने जो है इसको ओपन किया था। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जो है बहुत बार रिपीट होता है। नेक्स्ट हमारा question number six, genes work in, कि जो जीन्स हैं वो कैसे काम करते हैं, कहते हैं सिंगल, सिंगल फॉर्म में काम करते हैं, ग्रुप में काम करते हैं, पेयर्स में काम करते हैं, या इनमें से कुछ भी नहीं। तो जो हमारे जीन्स है ना बेटा, वो हमेशा पेयर्स, पेयर्स मतलब जोड़ों में काम करते हैं। ठीक है, उनको कैसे काम करते हैं वो, जोड़ों में। ठीक है, तो right answer is option C, pairs. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, endocrine glands and called ductless gland. ठीक है, तो जो एंडोक्राइन ग्लैंड हमारा उसको हम डक्टलेस ग्लैंड कहते हैं because they secrete their hormones. कहते हैं वो क्या कहता है, हमारे जो हार्मोन्स उसको सिक्रीट करता है, कैसे करता है, थ्रू जीन्स करता है, क्रोमोसोम के थ्रू करता है, या डायरेक्टली इनटू ब्लड करता है, या थ्रू ट्यूब्स करता है। ठीक है, इसको राइट ऑप्शन है हमारा डायरेक्टली इन ब्लड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, according to Bandura child learn through. कहते हैं बंदूरा के अकॉर्डिंग, ठीक है, कि जो चाइल्ड है वो कैसे लर्न करता है, इमिटेशन, अनुकरण करके, मोटिवेशन के थ्रू, मोटिवेशन को क्या कहते हैं हम, अभिप्रेरणा के थ्रू, रीइंफोर्समेंट के थ्रू, या इनसाइट के, मींस अंदर से उसके अंदर वो चीज होती है कि मैंने जानना है इस चीज को। ठीक है, तो बंदूरा के अकॉर्डिंग बच्चा जो है कहते हैं अनुकरण करने से सीखता है। किससे सीखता है, इमिटेशन से, कि मींस जो घर में बड़े कर रहे हैं वही उस चीज को इमिटेट करके जो है वो ज्यादा अच्छे से वो सीखता है। ठीक है, तो राइट ऑप्शन है हमारा ए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा question number nine, a relatively dash change in behaviour is called learning, ठीक है, कि व्यवहार में अपेक्षाकृत परिवर्तन को सीखना कहते हैं, तो किसको कहेंगे हम? टेम्परेरी, सिमिलर, परमानेंट या नन ऑफ these, ठीक है, कि change in behaviour is called learning, a relative dash क्या होगा, तो उसका सही आंसर होगा हमारा कि परमानेंट चेंज, कि जब हमारे बिहेवियर में कोई चीज परमानेंटली चेंज हो जाती है तो हम कहते हैं कि लर्निंग हुई है, ठीक है। ऐसा थोड़ी ना कि आज तुमने कोई एक एक्टिविटी करी उसका तुमने कभी करी नहीं वो, तो हम ये नहीं कह सकते कि वो आपके बिहेवियर में वो चीज है, ठीक है। तो आपके बिहेवियर में वो चीज नहीं होती है जब तक उसमें परमानेंस ना आ जाए, कि वो आपके बिहेवियर का एक हिस्सा ना बन जाए, तब तक हम उसको परमानेंट नहीं कहते हैं या चेंज इन या लर्निंग नहीं कहते हैं उसको, ठीक है। कि चेंज इन तभी आता है, चेंज इन बिहेवियर, लर्निंग तभी होती है जब कोई चीज परमानेंटली चेंज होती है, राइट। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, the TAT was developed designed by. अब फर्स्ट ऑफ ऑल पता होना चाहिए टीएटी क्या है। TAT is thematic appreciation test, ठीक है। और कहते किसने दिया था ये? मुरे ने दिया था, अल्पॉट ने दिया है, जंग ने दी है, ये मेंडल ने दी है, ठीक है। तो ये मुरे और मर्लिन दोनों ने मिलकर दिया है, ठीक है, मुरे एंड मर्लिन, ठीक है। तो टीएटी किसने दिया है? थीमेटिक एप्रिसिएशन टेस्ट। ये किस लिए यूज करते हैं? पर्सनैलिटी के लिए यूज करते हैं इस टेस्ट को, ठीक है। तो जरूरी नहीं कि आपसे सिंपल यही चीज पूछा जाए कि ये क्या है या किसने दिया है, किसके लिए यूज किया जाता है, किसी इंसान की पर्सनैलिटी को जज करने के लिए हम जो टीएटी टेस्ट जो है वो हम यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा गेस्टाल्ट मीन, कि गेस्टाल्ट का मतलब क्या है। गेस्टाल्ट की थ्योरीज पढ़ी है ना तुमने, ठीक है। तो कहते हैं उस गेस्टाल्ट का मतलब क्या है? इल्यूजन है, परमानेंस है, होल है या एनवायरनमेंट है, ठीक है। तो गेस्टाल्ट का मतलब होता है बेटा होल, ठीक है, होल का मतलब पूर्ण, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा operant conditioning is associated with, कि ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी किसने दी है? थॉर्नडाइक ने दी है, स्किनर की है, हल की है या मिलर की है? तो किसने दी है ये थ्योरी हमारी? स्किनर ने, ठीक है। So the right option is B. Next question है हमारा कि Erikson was a dash psychologist. Erikson कहाँ के साइकोलॉजिस्ट थे? अमेरिकन थे, जर्मन थे, ब्रिटिश थे या इंडियन थे? तो कौन से थे वो? British, right. Next question हमारा, the self actualization theory was proposed by.
कोहलबर्ग, कोहलर, मैस्लो या हॉर्नी। अगर आपने लास्ट वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि जो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की थ्योरी है वो किसने दी है? मैस्लो ने दी है, ठीक है। मैस्लो हायरार्की ऑफ नीड को हम मैस्लो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन थ्योरी भी कहते हैं, ठीक है। So the right option is Maslow. Okay, आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, if previous learning help in new learning then there will be a dash transfer of learning, ठीक है। कहते हैं कि जो हमने पहले से सीख रखा है, ठीक है, जैसे मान लो हमने छोटी क्लासेस में वन टू सीख रखा था, है ना, वन टू थ्री फोर सिखाया था, काउंटिंग सिखाई थी या एबीसी सिखाई थी, कि जो प्रीवियस लर्निंग है कहते हैं वो न्यू लर्निंग में हमें हेल्प करती है, उसको हम कौन सी लर्निंग कहते हैं, कौन सी ट्रांसफर ऑफ लर्निंग कहते हैं, ठीक है। पॉजिटिव हुई वो, नेगेटिव हुई, जीरो हुई या सभी हुई, ठीक है। तो अब खुद ही देखो कि जब हमने पहले वन टू थ्री पढ़ रखा था तो आगे हमें प्लस करने में, माइनस करने में, मल्टीप्लाई करने में हेल्प दी ना काउंटिंग ने सीखने में, तो क्या वो पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग हुई ना हमारी, ठीक है। तो वो क्या है हमारी पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग है, ठीक है। I hope आपको ये फिफ्टीन क्वेश्चन जो है वो समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन जो है नेक्स्ट क्लास में देख लेंगे, ठीक है। और प्लीज चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबू-, जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन जो है वो टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you and have a nice day.